Hello Everyone, कैसे हैं आप सभी। आज मैं एकदम बहुत ही नई रेसिपी लेकर आई हूँ। सुबह हो या शाम, ब्रेकफास्ट में भी, इवनिंग स्नैक के रूप में भी आप लोग खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनी है फ्रेंड्स, बच्चों बड़ों सभी को पसंद आएगी, इतनी टेस्टी रेसिपी है। अगर आप बचे हुए चावल फेंक देते हैं, मतलब घर में तो हम लोग एक्स्ट्रा चावल बनता ही है, तो अगर आप पके हुए चावल को बचे बच जाता है तो आप लोग फेंक देते हैं। आज के बाद आप लोग कभी नहीं फेंकिएगा जब इस तरह से आप लोग रेसिपी बनाकर रेडी कीजिएगा। तो लग रही ना एकदम मैं मार्केट से लेकर आई हूँ, पिज़्ज़ा जैसा लग रहा है फ्रेंड्स, मगर मैं ये पिज़्ज़ा नहीं बनाई हूँ, बचे हुए चावल से एकदम नई रेसिपी बनाई हूँ। आप चाहे तो इसे ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं, शाम के इवनिंग स्नैक में भी बना सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर देखिए, मैं मेरे ये सुबह में बनाई थी मैं ये चावल को, और ये बच गए हैं, तो इसी से आज मैं एकदम नई रेसिपी बनाकर रेडी करूँगी। तो देखिए ये बचे हुए चावल हैं, तो ये मैं इसे रख ली हूँ इस तरह से एक बॉल में। और देखिए कुछ मैं यहाँ पर ली हूँ कटी हुई, जैसे कि आप कोई भी सब्ज़ी यहाँ पर ले सकते हैं फ्रेंड्स, कैप्सिकम ले सकते हैं या बीन्स वगैरह ये सब भी ले सकते हैं। आपको जो सब्ज़ी पसंद है, ये हेल्दी भी है फ्रेंड्स, तो आप लोग एकदम बनाकर ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा। तो यहाँ पर मैं कैरेट्स ली, मतलब गाजर ली हूँ, और गाजर को इस तरह से बारीक कट कर ली हूँ। यहाँ हरी वाली और लाल वाली मिर्च को भी इस तरह से मैं कट कर ली हूँ। प्याज को भी मैं एक मीडियम साइज़ का प्याज ली हूँ, जैसे इसे मैं बारीक इस तरह से चॉप कर ली हूँ, कट कर ली हूँ। धनिया पत्ता को भी कट करके इस तरह से मैं डाल दी हूँ। आप चाहे तो यहाँ पर स्प्रिंग ऑनियन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ ओरेगैनो, आप यहाँ पर चिली फ्लेक्स का भी यूज कर सकते हैं। इसकी बाइंडिंग के लिए मैं डाल रही हूँ चार ब्रेड इस तरह से, और इसे किनारे वाले पार्ट में हटा दी हूँ। इस तरह से मैं तोड़ तोड़ कर डाल देती हूँ। यहाँ पर मैं चार ब्रेड डाल रही हूँ फ्रेंड्स, ताकि इसकी अच्छी सी बाइंडिंग हो सके। ये मेरा ऊपर भी पूरा भर गया था, तो इसलिए मैं बाद में भी फिर डालूंगी इसे गूँथते समय। चलिए यहाँ स्वाद अनुसार नमक डाल दी हूँ मैं। इसे अब हम गूँथना स्टार्ट करते हैं। मतलब इतना गूँथना है फ्रेंड्स कि हाथों में ना ये मतलब लड्डू को लड्डू की शेप में आने लगे, इतना हमें गूँथ कर रेडी करना है। देखिए परफेक्ट एकदम इसी तरह से। अगर बीच में आपको पानी की भी ज़रूरत पड़े ना, तो हल्का छींटे मारकर आप यहाँ पर पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ज़्यादा भी पानी नहीं डालना है फ्रेंड्स, ब्रेड से ही अच्छी बाइंडिंग हो जाएगी। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, अच्छे से इसे हाथों से मलमल कर शेप के रूप में लाना है। देखिए कितनी अच्छी बाइंडिंग बन रही है, इस तरह से इस गोल शेप में भी बन रही है और इसे मैं चपटा कर रही हूँ इस तरह से। पूरी की पूरी जैसे बनती है, या पकौड़ा, ब्रेड पकौड़ा बनाते हैं या आलू पकौड़ा बनाते हैं, आलू चॉप बनाते हैं, उस तरह से इस तरह से बननी चाहिए। बस इसे हमें अच्छा सा एक शेप दे देना है। आप चाहे तो कोई सा भी शेप रख सकते हैं, मैं यहाँ पे गोल शेप देकर बना रही हूँ। तो चलिए बहुत ही कम तेलों में ये बनकर रेडी हो जाएगी। मैं शुरू में थोड़ा सा कम ज़्यादा तेल डाली थी कि ये चिपके ना, तो ये चिपक नहीं रही है और नहीं चिपकेगी फ्रेंड्स। आप लोग नॉन स्टिक तवा में बनाइए या कोई भी तवा बनाइए, नहीं चिपकेगी, आराम से बन जाएगी। देखिए ब्राउन कलर इसका आ गया है, एकदम बहुत अच्छा इसका कलर आया है, देख सकते हैं आप लोग। मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे इतने कलर लाने तक मैं इसे बनाई हूँ। परफेक्ट कलर आ गई है फ्रेंड्स। चलिए इसे मैं निकाल लेती हूँ और दूसरे वाले मतलब दूसरा बीट भी मैं इसी तरह से डालकर, इसमें अब मैं कोई भी ऑयल का इस्तेमाल नहीं करूँगी। कम तेल में ही आप एकदम बहुत अच्छी सी एक टेस्टी सी रेसिपी एकदम बनाकर रेडी कर सकेंगे। देखिए कितनी परफेक्ट है, कितनी अच्छी और कितनी एकदम परफेक्ट लग रही। और ग्रेटर की सहायता से मैं यहाँ पर ग्रेट करके चीज़ डाल रही हूँ। बिल्कुल इस तरीके से ऊपर में हल्का हल्का आप लोग स्प्रेड कर लें इस तरह से। बहुत ही टेस्टी लगी फ्रेंड्स। एक बार ना मेरे कहने पे आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। बचे हुए चावल आपके घर में कभी भी नहीं फेंक फेंकाएंगे। एकदम इतनी टेस्टी रेसिपी बनाएंगे ना तो घर में सभी को पसंद आएगी। एक बार तो ज़रूर आप बचे हुए चावल से ये टेस्टी ज़रूर ट्राई करिएगा। तो देखिए इसे मैं दो मिनट के लिए इस तरह से ढक दी थी। अब गैस का फ्लेम यहाँ मैं बंद कर दी हूँ। एकदम परफेक्ट रेसिपी हमारी बनकर एकदम रेडी है। खाने में भी इतनी टेस्टी लग रही थी ना फ्रेंड्स, क्या बताऊँ मैं, बहुत ही अच्छी लग रही थी। चलिए इसकी कर लेती हूँ मैं प्लेटिंग। देखिए कितनी परफेक्ट हमारी रेसिपी अच्छी बनी है। फ्रेंड्स अगर हम मेरी रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक लाइक कर दीजिए और हमारे वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिए ताकि वो भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सके। आप ही लोग से मैं आगे बढ़ूंगी फ्रेंड्स, तो प्लीज़ सपोर्ट करिए। तो देखिए मैं एकदम रेसिपी हमारी रेडी है।